दोस्तों, इस वक्त मैं खड़ा हूँ एक ऐसे सिट्रस के पौधे के पास जिसके बीज का उपयोग हम लोग कलमी पौधा बनाने के लिए करते हैं और इसका बीज से हम लोग नीचे से पौधे तैयार करते हैं और जब ये पेंसिल की मोटाई का इनके पौधे हो जाते हैं, फिर उसमें हम लोग बडिंग करके सिट्रस फ्रूट्स हैं, चाहे वो संतरा हो, मौसम्बी हो, किन्नो हो या फिर स्वीट लाइम का जैसे या ग्रेपफ्रूट की बात हम करते हैं, जो भी अच्छे फल हैं सिट्रस ग्रुप के, उसके बडिंग करके उसके कलमी पौधे हम लोग तैयार करते हैं। तो ये इसको हम लोग जड़ के लिए इस्तेमाल करते हैं। देखिए कितनी अच्छी इसकी फ्रूटिंग होती है, हालांकि खाने में ये खट्टा होता है और ये जम्बेरी जाति का है, तो इसका हम लोग बीज के लिए उपयोग करते हैं। और फिर इसका बीज जब लगाते हैं, बुआई करते हैं, फिर या तो ट्यूब में इसे हम लोग रखते हैं या फिर हम लोग इसे ज़मीन पे, बेड पे इसको ग्रो करते हैं, बढ़ाते हैं। और जब पेंसिल की मोटाई का इसका मुख्य तना हो जाता है, फिर उसमें हम लोग बडिंग करते हैं संतरे का या मौसम्बी का या अन्य सिट्रस फ्रूट का। तो आप इसे देख सकते हैं। देखिए ये जो होता है इसके तना में बहुत अधिक कांटे होते हैं, जैसे आप यहाँ देख सकते हैं। जैसा कि अक्सर मैं आप लोगों को बताता हूँ, इसके तने पे कांटे होते हैं, जिसके वजह से इसके तोड़ाई में और दूसरी चीज़ों में मुश्किलें आती हैं। और ये भी मैं बताते चलूँ कि ये इसका फल काफ़ी खट्टा होता है, इसका बाज़ार मूल्य नहीं है और अगर आप इसे इस्तेमाल करेंगे तो खाने में बहुत अच्छा भी नहीं होगा, लेमन की तरह भी नहीं है। लेकिन चूंकि ये जंगली पौधे हैं, Root-stock के लिए रोगरोधी इसमें, इसके जड़ों में भी है क्षमता। इसके तने देखें कितने स्वस्थ हैं। साथ ही साथ हम ये भी बताते चलें कि देखिए ये जो हमने चूने का जो लेप किया है, इसके साथ कॉपर ऑक्सीक्लोराइड हमने मिलाया है और जिससे इसके तने सुरक्षित रहते हैं कीड़े बीमारी से। ये, ये जाड़े की वजह से कभी-कभी इसके तने फट जाते हैं और बीमार हो जाते हैं, उसके वजह से। ये देखिए इस वक्त हम जो खड़े हैं ये मौसम्बी के बागान में है, ये मौसम्बी का बागान है। आप देख सकते हैं दोस्तों, ये मौसम्बी का बागान है, ये कितने अच्छे से हैं। इसके थाले का भी निर्माण किया जा रहा है, इसमें खाद पानी भी दिया जा रहा है। आप देख सकते हैं इस तरह से इसका प्रबंधन किया जाता है। अब देखिए इस तरह से बागान है मेरा, इस तरह से इसे प्रबंधन में हम लोग लाते हैं। देखिए, देखिए दोस्तों ये है। इसमें कुछ समस्याएं भी आती है, अगर थोड़ी सी भी चूक हुई तो पौधे रोगग्रस्त हो जाते हैं और सूख जाते हैं। कभी-कभी हम लोग तोड़ाई में लेट कर देते हैं, या फिर उस समय अगर हमने जैसे कहा कि ये देखिए चूने तुतिया का लेप किए हैं, स्वस्थ पौधे हैं, अगर ये ना करें तो क्या होगा। मैं आइए एक पौधे के पास आपको लिए चलता हूँ। देखिए इसमें, इसमें क्या हुआ है, आप देखिए ये इसको गौर से आप देख सकते हैं। देखिए इसके जो बार्क है, इसका जो छिलका है फट फट गया, आप नज़दीक से देखिए ये, और यही इसकी समस्या है और इसी से बचने के लिए हम लोग इसका ये करते हैं। दूसरी बात, इसमें गुमोसिस होता है। देखिए गुमोसिस इस तरह के सिम्टम्स आते हैं, ये ये प्रॉब्लम करते हैं। चलिए इसको समय रहते हमने इसका उपचार शुरू कर दिया, शायद ये पौधा बच जाए, नहीं तो इसको बचाना मुश्किल होता है। समय रहते इस तरह के रोग का, इस तरह के निदान करना हमें ज़रूरी होता है। देखिए अगर समय रहते न करें तो इस तरह से रोगग्रस्त होकर पौधे ऐसे होने जाते हैं, टहनियाँ सूखती हैं। साथ ही साथ इसमें कीड़े का भी जो ट्रंक बोरर इंसेक्ट होता है उसका भी अटैक होता है दोस्तों। देखिए इसमें काफ़ी बम्पर फ्रूटिंग इस बार हुई थी और बहुत अधिक फ्रूटिंग होने के बाद अगर आप उसको समय पे तोड़ाई नहीं करेंगे, साथ ही साथ समय पे तोड़ाई नहीं करने के बाद अगर तुरंत से उसको फिर से खाद पानी नहीं देंगे, उसमें फर्टिलाइज़र और कंपोस्ट और दूसरे चीज़ों का उपचार नहीं करेंगे, तो फिर आपके पौधे सूख सकते हैं, मर सकते हैं। इसीलिए आपको समय रहते देखिए फसल तोड़ाई करते ही इसके थाले का निर्माण कर दिया गया है। इस तरह से इसको देखिए कितने अच्छे तरीके से इसको हम लोगों ने बागान को प्रबंध करने का प्रयास किया है।